हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि बेहतर होंगे और पढ़ाई कंटिन्यू कर रहे होंगे। समय नहीं मिलने की वजह से वीडियो कंटिन्यू नहीं हो पा रहा था, लेकिन अब से वीडियो लगातार कंटिन्यू रहेगी। आज से हम लोग साइंस का सीरीज़ शुरू कर रहे हैं, जिसमें से सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे बायोलॉजी के चैप्टर्स को। तो इस वीडियो में हम लोग जैव प्रक्रम से संबंधित जितने भी पॉइंट्स बनते हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। और यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी जितने भी फ्रेंड सर्किल हैं जो इस बार तैयारी करते हैं उन सभी के पास इसको पहुंचा दीजिएगा। तो सबसे पहले बात कर लें कि जैव प्रक्रम होता क्या है। तो जैव प्रक्रम का मतलब होता है जीवों के द्वारा किया गया प्रक्रिया जिसके द्वारा उनके शरीर की रक्षा हो पाए। मीन्स मनुष्य जो भी काम करता है, जिस काम की वजह से उनके शरीर की रक्षा होती है, वो सारा का सारा काम जैव प्रक्रम कहलाता है। अब कहोगे कैसे? तो देखो, जैव प्रक्रम का अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो वो एक हो जाएगा श्वसन, उत्सर्जन, परिवहन, है ना। तो ये सब क्या है, जैव प्रक्रम का हिस्सा है। श्वसन का मतलब हो गया ऑक्सीजन शरीर के अंदर जाना और जितने भी हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं उनका ऑक्सीडेशन होने के बाद एनर्जी रिलीज होना। अगर श्वसन की प्रक्रिया नहीं होगी तो हमें एनर्जी नहीं मिल पाएगी और हम जीवित नहीं रह पाएंगे। परिवहन की बात कर ले तो हम लोग जो भी खाद्य पदार्थ ग्रहण करते हैं, अगर उन खाद्य पदार्थ का शरीर के सभी भागों में ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा, यानी ग्लूकोज का, कार्बोहाइड्रेट का, प्रोटीन का, वसा का, इन सभी का शरीर के सभी भागों में ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो फिर ये भी प्रॉब्लम होगा और जीव मर सकते हैं। मीन्स ये सारा जो भी प्रक्रिया हमारे शरीर के अंदर होती है जिससे हमारे शरीर के अंगों की रक्षा हो सके, वो सारा का सारा क्या कहलाएगा, जैव प्रक्रम कहलाएगा। ठीक है, तो परिभाषित कैसे करेंगे? वे सारी क्रियाएं जिसके द्वारा जीवों के शरीर का रक्षा होता है, जीवों का अनुरक्षण होता है, उसे हम क्या कहेंगे, जैव प्रक्रम कहेंगे। ठीक है, तो जैव प्रक्रम के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरी होता है, पोषण ज़रूरी होता है। अगर हम पोषण ही नहीं करेंगे, खाद्य पदार्थ को ग्रहण ही नहीं करेंगे तो एनर्जी कैसे मिलेगी, और अगर एनर्जी नहीं मिलेगी तो कोई भी काम हम लोग सही से नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहला ज़रूरी चीज़ है पोषण। तो पोषण क्या होता है? विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों को ग्रहण करना और उनसे मिलने वाले ऊर्जाओं का उपयोग करना। यानी क्या है पोषण, क्या है? उन सभी क्रियाओं का सम्मिलित रूप है जिसके द्वारा हमारे शरीर में ऊर्जा का उत्पादन होता है। वो सारा का सारा प्रक्रिया क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। ठीक है, अब देखिए पोषण जो होता है उसके दो मेथड होते हैं। एक ऐसा पोषण जिसमें जीव अपना जो भोजन होता है वो खुद तैयार करता है, और एक दूसरा पोषण जिसमें जीव अपना भोजन के लिए किसी न किसी तरीके से दूसरे जीव पर निर्भर होते हैं। तो देखो, सबसे पहली बात आती है कि एक तो खुद पर डिपेंड रहा और एक क्या हो गया, कहीं ना किसी दूसरे सोर्स से प्राप्त किया। तो यहाँ पर दो चीज़ें उत्पन्न होकर के आ रही है, खुद से प्राप्त करना यानी कि स्वपोषण होगा इसमें, यानी कि स्वयं पोषण तैयार कर लिया।
लेकिन परपोषण का मतलब हो गया पराये जीव से पोषण प्राप्त करना। तो पोषण की कितनी विधियां निकल करके आई? दो विधियां निकल करके आई। एक तो निकल करके आई स्वपोषण। स्वपोषण का मतलब हो गया स्वपोषण, स्व का मतलब स्वयं, पोषण का मतलब पोषण। स्वयं पोषण करना या फिर भोजन के लिए किसी अन्य स्रोत पर निर्भर न रहना, खुद से अपना पोषण तैयार कर लेना, खाद्य पदार्थ तैयार कर लेना, क्या कहलाएगा? स्वपोषण कहलाएगा। तो ये जो स्वपोषण की जो प्रक्रिया होती है वो अधिकतर प्लांट में देखने को मिलती है। क्यों प्लांट में क्यों देखने को मिलती है, ये एनिमल में देखने को क्यों नहीं मिलती? तो देखो दरअसल होता क्या है कि स्वपोषण के लिए प्रकाश संश्लेषण का होना बेहद ज़रूरी है और प्रकाश संश्लेषण के लिए चार चीज़ों का होना ज़रूरी है। और ये चार चीज़ें कौन कौन सी है? एक तो हो गया कार्बन डाइऑक्साइड, एक तो हो गया जल, एक सूर्य का प्रकाश और एक क्या हो गया, हरित लवक। ठीक है, तो ये चार चीज़ों का होना बेहद ज़रूरी है। अब देखो सूर्य का प्रकाश हमें भी मिलता है, पौधे को भी मिलता है। कार्बन डाइऑक्साइड हमें भी मिलता है, पौधे को भी मिलता है। जल हमें भी मिलता है, पौधे को मिलता है। लेकिन ये जो चौथा होता है हरित लवक, वो हमें नहीं मिलता, वो सिर्फ और सिर्फ पौधों में पाया जाता है। यानी जो प्लास्टिड है या सिर्फ और सिर्फ लवक जो है सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाता है। इसीलिए प्लांट में ऐसी क्षमता पाई जाती है कि वो अपना भोजन खुद तैयार कर लेते हैं। तो खुद भोजन तैयार करने के लिए चार चीज़ों का होना ज़रूरी है। हम में भी तीन चीज़ें हैं या तीन चीज़ें कहीं ना कहीं से मिल जाती है, लेकिन चौथा जो हरित लवक है वो जंतु को, हम लोगों को कहीं से नहीं मिल पाता है। इसीलिए हम लोग अपना भोजन खुद तैयार नहीं कर पाते हैं। लेकिन प्लांट में क्या होता है, चारों के चारों चीज़ें मिल रही हैं, इसीलिए वो अपना भोजन खुद तैयार कर लेते हैं। चूँकि वो अपना भोजन खुद तैयार कर लिए, इसीलिए हम पौधे को क्या कहेंगे, परपोषी कहेंगे या स्वपोषी, स्वपोषी कहेंगे। लेकिन मैंने यहाँ पर ये जो सेंटेंस बोला वो गलत बोला। क्या मैंने कहा कि पौधा अपना भोजन खुद बना लेता है इसीलिए उसे स्वपोषी कहते हैं? नहीं, गलत हो जाएगा। पौधे को स्वपोषी इसलिए कहते हैं क्योंकि उनमें हरित लवक पाया जाता है। अगर हरित लवक नहीं होता तो वो खाना नहीं बना पाता। मीन्स पौधे को स्वपोषी क्यों कहेंगे? क्योंकि उनमें हरित लवक पाया जाता है जिसके कारण वो खाना बना लेता है। जंतु को परपोषी क्यों कहेंगे? क्योंकि जंतु में हरित लवक पाया ही नहीं जाता, इसलिए अपना भोजन खुद तैयार नहीं कर पाते हैं। उम्मीद है कि ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो परिभाषित कैसे करेंगे स्वपोषण का? पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार करता हो, स्वपोषण कहलाएगा। एग्जाम्पल्स मैंने बता दिया, सभी हरे पेड़ पौधे जिनमें कि हरित लवक पाया जाता है। परपोषण का मतलब हो गया पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार न कर किसी न किसी रूप से किसी अन्य स्रोत से प्राप्त करते हों, परपोषण कहलाएगा। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? हरे पेड़ पौधे को छोड़कर सभी जीव जंतु, सभी जीव जंतु में परपोषण पाया जाता है।
अब बात करते हैं कि स्वपोषण का कोई टाइप्स नहीं होता है, लेकिन परपोषण के होते तो वैसे बहुत सारे टाइप्स हैं, लेकिन हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे तीन टाइप्स के बारे में। सबसे पहला हो जाएगा मृतजीवी पोषण, जिसे हम saprophytic nutrition कहते हैं। फिर हो जाएगा प्राणी संपोषण, जिसे हम कहते हैं holozoic nutrition. और तीसरा कौन सा हो जाएगा, परजीवी पोषण, जिसे पैरासाइटिक न्यूट्रिशन कहते हैं। अब मृतजीवी के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। मृतजीवी पोषण का मतलब क्या होता है, आप शब्द पर गौर करेंगे, मृत जीवी मीन्स क्या, मृत जीव से पोषण प्राप्त करना। ठीक है, आपने बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे सूक्ष्म जीवों को देखा होगा जो मरे हुए जीव के ऊपर ऐसे ही फैले होते हैं और उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो ये जो छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं, इन सभी छोटे छोटे सूक्ष्म जीवों को क्या कहा जाएगा, क्या कहा जाएगा, मृत जीवी कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा? क्योंकि मृत जीव से पोषण प्राप्त करते हैं। तो वे सारा जीव जो कि मृत जीवों से पोषण प्राप्त करते हैं उन्हें मृत जीवी कहा जाता है। ठीक है, और इस प्रकार से पोषण प्राप्त करना क्या कहलाएगा, मृतजीवी पोषण कहलाएगा। समझ में आ गया? मतलब कहने का यह है कि परपोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन मृत जंतुओं के शरीर से प्राप्त करते हों, क्या कहलाएगा, मृतजीवी पोषण कहलाएगा। एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो भोजन प्राप्त करेंगे वो हमेशा और हमेशा लिक्विड फॉर्म में करेंगे। ठीक है, यानी अपने शरीर के सतह के द्वारा उनके शरीर के सतह से चिपक कर उसको क्या कर लेंगे, जितने भी पोषक तत्व उनके शरीर में होगा मृत जीव के शरीर में, उनको क्या कर लेंगे, अवशोषित कर लेंगे। ठीक है, और उनको डिकम्पोज करते हुए चलेंगे। क्योंकि जितने भी मृत जीवी होते हैं, मृत जीव को डिकम्पोज करके उनसे पोषण प्राप्त करते हैं। डिकम्पोज का मतलब हो गया अपघटित करके पोषण प्राप्त करते हैं। इसीलिए सभी मृत जीवी को अपघटक या डिकम्पोजर भी कहा जाता है। यह भी पॉइंट याद रखिएगा, पूछेगा अपघटक किसे कहा जाता है, सभी मृत जीवी को अपघटक या डिकम्पोजर कहा जाता है। ओके, दूसरा बात करते हैं प्राणी संपोषण। प्राणी संपोषण का मतलब हो गया, आप शब्द पर गौर करेंगे, प्राणी संपोषण। प्राणी का मतलब जीव जंतु, सम का मतलब उनके जैसा समान, ठीक है, और पोषण का मतलब तो पोषण होता है, यानी प्राणी के जैसा पोषण। अब यहाँ पर प्राणी के जैसा पोषण कहने का मतलब हो गया विकसित प्राणी के जैसा पोषण। तो विकसित प्राणी कैसे भोजन ग्रहण करते हैं, तो देखो विकसित प्राणी में हम लोग भी आ गए हैं, तो अपने ऊपर लेकर के एग्जाम्पल देखते हैं, हम लोग किस टाइप के भोजन ग्रहण करते हैं, सॉलिड करते हैं और लिक्विड गैस के फॉर्मेट में भी करते हैं, तीनों, है ना। तो यहाँ पर हम मेनली लिक्विड को और गैस को अगर देखा जाए तो एक शब्द में बोला जाता है तरल। द्रव और गैस को एक शब्द में क्या कहा जाता है, तरल कहा जाता है। और एक हो गया ठोस, यानी हम लोग ठोस और तरल दोनों के रूप में भोजन ग्रहण करते हैं। ठीक है, तो जितने भी परजी प्राणी संपोषी जीव होंगे, उन सभी जीवों में ऐसा पोषण की विधि पाई जाती है जो हम लोग जिस तरीके से भोजन कर करते हैं वैसे ही वो भी करते होंगे, ठोस या तरल के रूप में। यानी क्या कहेंगे, परपोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन जंतुओं के भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा ग्रहण करते हों। जस्ट लाइक एज कौन सा आपका हो गया सॉलिड और एक क्या हो जाएगा तरल, ठीक है, ये दोनों। तो समझ में आ गया इस प्रकार का पोषण किसमें पाया जाता है, तो अमीबा में इस प्रकार का पोषण पाया जाता है, पैरामीशियम में इस प्रकार का पोषण पाया जाता है। क्लियर हो गया प्राणी संपोषण, क्लियर हो गया। प्राणी संपोषण का मतलब हो गया परपोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन जंतुओं के भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा ग्रहण करते हो, प्राणी संपोषण कहलाएगा। अब बात करते हैं परजीवी पोषण का। देखो परजीवी पोषण नाम पर जाओ, पर मतलब पराया, जीव मतलब जीव, पोषण नहीं पराये जीव से पोषण प्राप्त करना। अब आप कहोगे कि पराये जीव से पोषण प्राप्त करना और परपोषण दोनों तो एक ही चीज़ है, लेकिन देखो दोनों में अंतर समझो। परपोषण में क्या था कि कहीं ना कहीं किसी दूसरे जीव से पोषण प्राप्त करता था, परजीवी में भी क्या है, कहीं ना कहीं दूसरे जीव से ही पोषण प्राप्त करता है। परजीवी पोषण पराये जीव पर आश्रित रह करके अस्थायी या अस्थायी रूप से पोषण प्राप्त करता है। अंतर क्या है दोनों में कि जब परपोषण होता है तो परपोषण में जीव दूसरे जीव, जिस जीव से पोषण लेते हैं उनको प्रभावित नहीं करते हैं, लेकिन परजीवी में क्या होता है कि जीव, जो जीव दूसरे जीव से पोषण प्राप्त करता है वह उस जीव को प्रभावित भी करते हैं, मतलब जिस थाली में खाता है उस थाली को छेद भी करता है। जैसे आप देख लो हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसे जीवाणु होते हैं जो हमारे शरीर के लिए हार्मफुल होते हैं, तो वो सारा का सारा जो जीवाणु, वो सारा का सारा जो बैक्टीरियाज हो गए, वो सारा का सारा हमारे लिए हानिकारक है, क्योंकि हमारे जीव, हमारे शरीर से वो भोजन भी ग्रहण करेगा और हमारे शरीर को प्रभावित भी करेगा। तो वो जीवाणु क्या कहलाएगा, परजीवी कहलाएगा, और उनमें पाया जाने वाला पोषण क्या कहलाएगा, परजीवी पोषण कहलाएगा। समझ में आ गया परपोषण और पर, परजीवी पोषण में अंतर। परपोषण में क्या है, परपोषण में ये है कि जीव दूसरे जीव से पोषण प्राप्त करेगा, बस सिंपल और कुछ नहीं। लेकिन परजीवी में क्या होता है, दूसरे जीव से पोषण प्राप्त तो करेगा ही, साथ साथ उस जीव को प्रभावित भी करेगा। जैसे कि आपने देखा होगा अमरबेल, जिसे आम आम बोलचाल की भाषा में बोला जाता है अमरलत्ती। देखा होगा अमरबेल को जिस भी पौधे पर डाला जाता है उस पौधे को वो सुखा देता है। क्यों? क्योंकि पौधा जो होता है या कोई भी जीव होता है अपने हिसाब से पोषक तत्व तैयार करते हैं, खाना तैयार करते हैं। अब उस पर कोई बाहरी जीव आ जाए तो क्या होगा, वो उसका बनाया हुआ भोजन खुद खा लेगा और पौधा मर जाएगा। तो मैंने यहाँ पर जितने भी चीज़ें बताई हैं, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा और वीडियो को आपने एंजॉय किया होगा। अगर समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे फ्रेंड सर्किल में शेयर कीजिएगा और आगे कंटिन्यू बना रहिएगा, ताकि मैं इस सभी जितने भी टॉपिक बनते हैं सभी को आगे क्लियर कंटिन्यू करता रहूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।